स्वागत है आप सभी का अपने चैनल t10 स्टडी पर। जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था कि इस चैनल पर आप लोगों को सिर्फ दसवीं से रिलेटेड ही चैप्टर्स देखने को मिलेंगे या वीडियो देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो आज से मैं साइंस का पेपर स्टार्ट कर रहा हूँ और जितने भी मैट्रिक के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए इस चैनल पर साइंस का बेहतर तैयारी कराया जाएगा, ठीक है। तो चैनल के साथ जुड़ जाइए आप लोग जितने भी स्टूडेंट हैं और आपके जितने फ्रेंड सर्किल हैं उसमें आप लोग इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि वो लोग भी इसमें जुड़ पाएँ, ठीक है। तो आज से ये चैप्टर स्टार्ट हो रहा है। आज हम लोग आप लोगों को इस वीडियो में फ़िज़िक्स के चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं। फ़िज़िक्स के चैप्टर है एक प्रकाश का परावर्तन, उसके बारे में हम आप लोगों को बताएंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन आज का। देखिए, सबसे पहले हमें प्रकाश के बारे में जानना होगा। प्रकाश का परावर्तन क्या है उससे पहले हमको जानना पड़ेगा कि प्रकाश क्या है। तो देखिए, प्रकाश क्या है? प्रकाश एक ऊर्जा का स्वरूप है, ठीक है, जिसके वजह से हम लोग किसी भी वस्तुओं को देख पाते हैं। देखिए, हम लोग जो भी चीज़ें देख पाते हैं वह किसके वजह से हो पाता है, तो ये प्रकाश के वजह से हो पाता है, ठीक है। देखिए, होता क्या है कि जब लाइट आती है, ठीक है, और किसी ऑब्जेक्ट से टकराकर हमारी आंखों तक आती है तो हम उस ऑब्जेक्ट को देख पाते हैं, ठीक। तो क्या याद रखना है, प्रकाश क्या है? तो याद रखना है प्रकाश ऊर्जा का वह स्वरूप है जिसकी सहायता से हम किसी भी वस्तु को देख पाते हैं, ठीक। अब बात आती है कि प्रकाश को ऊर्जा का स्वरूप क्यों कहा जाता है। प्रकाश को ऊर्जा का स्वरूप इसलिए कहा जाता है क्योंकि हम इस ऊर्जा को डिफरेंट टाइप के सोर्सेज से प्राप्त कर सक कर सकते हैं या इसको हम डिफरेंट टाइप के एनर्जी सोर्स में चेंज कर सकते हैं, ठीक है। जैसे हम बात करें लालटेन, लैंप आदि में जो केमिकल एनर्जी होती है, ठीक है, इससे भी हम लोग लाइट एनर्जी प्राप्त कर सकते हैं। चलिए, अब कुछ और भी पॉइंट्स हैं, इसको भी हम लोग देख लें। जैसे कि कुछ ऐसे पदार्थ होते हैं जो जलते हैं, कुछ ऐसे पदार्थ होते हैं ना जो नहीं जलते हैं, यानी कह लें कि कुछ वस्तुएं प्रकाश उत्सर्जित करती हैं, उन्हें क्या कहा जाता है? तो याद रखिएगा, जो भी वस्तुएं प्रकाश उत्सर्जित करती हैं उन्हें कहा जाता है प्रदीप्त वस्तुएं। क्या कहा जाता है? प्रदीप्त वस्तुएं या ल्यूमिनस कह कह लें। और जिस वस्तु जिस वस्तु से प्रकाश उत्सर्जित नहीं होता है उन्हें क्या कहा जाता है? अप्रदीप्त वस्तुएं कहला कहलाता है, ठीक है, यानी कि नॉन ल्यूमिनस। याद रखेंगे, वैसा वस्तु जो प्रकाश उत्सर्जित करे प्रदीप्त वस्तु कहलाएगा और जो वस्तु प्रकाश उत्सर्जित ना करे अप्रदीप्त वस्तु कहलाएगा, ठीक। अब आगे हम लोग चर्चा कर लेते हैं कि प्रकाश की किरण क्या है। तो देखिए, एक सरल रेखा में चलने वाली प्रकाश को क्या कहा जाता है? प्रकाश की किरण कहा जाता है, ठीक है। सरल रेखा में चलने वाली प्रकाश की किरण को क्या कहा जाता है? सॉरी, प्रकाश को क्या कहा जाता है? प्रकाश की किरण कहा जाता है। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि प्रकाश जो है एक सरल रेखा में चलती है, इसी के वजह से परछाई बन पाती है, ठीक है। या हम लोग कह लें कि हम लोग आगे जो प्रतिबिंबों के बारे में पढ़ेंगे वो सारा इसी के वजह से बनता है, ठीक है। प्रकाश जो स्ट्रेट लाइन में चलती है, ठीक है ना, इसी कैरेक्टर के वजह से क्या होता है, हमें इमेजेस प्राप्त होते हैं डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स के, ओके।
अब कुछ और पॉइंट्स हैं लाइट से रिलेटेड, याद रखिएगा। प्रकाश क्या है, तो प्रकाश एक विद्युत चुंबकीय तरंग भी है, ठीक है, विद्युत चुंबकीय तरंग और कह लें अनुप्रस्थ तरंग। देखिए मैक्सिमम एग्जाम में पूछा जाता है लाइट के बारे में और साउंड के बारे में कि लाइट किस प्रकार का वेव है और साउंड किस प्रकार का वेव है। तो याद रखिएगा आपका जो प्रकाश है वह विद्युत चुंबकीय तरंग या अनुप्रस्थ तरंग है, ठीक है। और इसी वजह से क्या होता है, इसी गुण के वजह से क्या होता है, यह स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करता है। और जहाँ तक हम बात कर लें साउंड का, तो साउंड जो है आपका वह क्या है, अनुदैर्घ्य तरंग है, ठीक। और प्रकाश की बात करें तो प्रकाश का जो चाल होता है वह कितना होता है, तो तीन गुने दस पर पावर आठ मीटर प्रति सेकंड होता है। और साउंड का कितना होता है, तीन सौ बत्तीस मीटर प्रति सेकंड होता है। इतना पॉइंट आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। अगला हम लोग देख लें कि प्रकाश की किरणें, ठीक है, प्रकाश की जो किरणें होती हैं उनके समूह को क्या कहा जाता है, तो जो प्रकाश की किरणें होती हैं उनके समूह को कहा जाता है किरण पुंज, ठीक है। किरण पुंज कितने प्रकार के, तो किरण पुंज जो होते हैं वह तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है अपसारी किरण पुंज, दूसरा होता है समांतर किरण पुंज और अभिसारी किरण पुंज, यानी कह लें डाइवर्जिंग बीम यानी अपसारी किरण पुंज। समांतर किरण पुंज को क्या कहेंगे, पैरेलल बीम, और अभिसारी किरण पुंज को क्या कहेंगे, कन्वर्जिंग बीम कहेंगे, ठीक है। तो अपसारी किरण पुंज किसे कहते हैं, तो देखिए अप, इसको ट्रिक से याद रखिएगा, अप का मतलब होता है फैलना, अप का मतलब क्या हो जाता है, फैलना, यानी कि वैसा किरण पुंज जो किसी एक बिंदु स्रोत से निकलकर फैलता चला जाता हो, अपसारी किरण पुंज कहलाता है, ठीक है। कैसा, तो देखिए यहाँ पर फिगर ड्रॉ करके मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। देखिए यहाँ पर एक बिंदु है, यहाँ से, ठीक है, एक बिंदु स्रोत से अगर प्रकाश की किरण निकलती चली जाती है, यानी कह लें फैलती चली जाती है, तो इसे क्या कहेंगे, अपसारी किरण पुंज। और यदि मान लीजिए कि सारे जितने भी प्रकाश के किरण निकल रहे हैं या कह लें कि किरण पुंज हैं, वह अगर एक दूसरे के समानांतर चल रहे हैं, यानी कह लें वैसा किरण पुंज जिसमें सभी किरणों के बीच का अंतर समान हो, समांतर किरण पुंज कहलाता है, ठीक है। और अभिसारी किरण पुंज किसे कहेंगे, तो वैसा किरण पुंज जो एक बिंदु पर आकर मिलती हो उसे अभिसारी किरण पुंज कहेंगे, ठीक है। चलिए अब हम लोग आते हैं मेन टॉपिक पर, जो हम लोगों का मेन टॉपिक था, प्रकाश का परावर्तन किसे कहते हैं। देखिए Reflection of light को समझने के लिए हमको लेना पड़ेगा एक प्लेन मिरर, ठीक है। और प्लेन मिरर या यूँ कह लें कि रिफ्लेक्टेड सरफेस, जिसके वजह से हम लोग क्या कर सकते हैं, लाइट को रिफ्लेक्ट करा सकते हैं। तो देखिए प्रकाश की किरण किसे कहते हैं, जब प्रकाश की किरण किसी भी परावर्तक सतह पर पड़ती है तो उससे टकराकर वह पुनः उसी माध्यम में लौट जाती है। इसी घटना को हम लोग क्या कहते हैं, प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। देखिए यहाँ पर एक मिरर है, ठीक है, तो मिरर पर ये जो लाइट आई है ना, देखिए मिरर जैसे ही आता है तो मिरर जो है मीडियम को दो भाग में डिवाइड कर दे रहा है, ठीक है। और एक मीडियम से जैसे ही लाइट आई तो मिरर से टकराई और मिरर से टकराने के बाद फिर से वह उसी मीडियम में लौट गई। तो इसी घटना को हम लोग क्या कहते हैं, प्रकाश का परावर्तन, ठीक है। यानी प्रकाश जिस माध्यम से आई उसी माध्यम में लौट गई दर्पण से टकराने के बाद, तो इस घटना को हम लोग बोलते हैं प्रकाश का परावर्तन। याद रखिएगा, पूछे जाते हैं एग्जामिनेशन में कि प्रकाश का परावर्तन क्या है।
तो क्या कहेंगे, जब प्रकाश की किरण किसी परावर्तक सतह से टकराती है तो टकराने के बाद पुनः उसी माध्यम में लौट जाती है। इस घटना को प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। ठीक है, प्रकाश के परावर्तन के नियम कितने होते हैं तो याद रखिएगा, प्रकाश का जो परावर्तन होता है इसके दो नियम होते हैं। ठीक, देखिए यहाँ पर जो एक रेज आ रही है, यानी कह लें ये जो प्लेन मिरर है या परावर्तक सतह है, रिफ्लेक्टेड सरफेस, इस पर जो भी किरण आती है उस किरण को हम लोग कहते हैं Aaptit kiran. क्या कहते हैं? Aaptit kiran. तो ये पॉइंट भी एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं। तो देखिए हम इससे जुड़े हुए सारे परिभाषा को क्लियर कराते हैं। Aaptit kiran किसे कहते हैं? तो किसी सतह पर पड़ने वाली किरण को Aaptit kiran कहते हैं, या कह लें कि परावर्तक सतह पर टकराने वाली किरण को Aaptit kiran कहते हैं, जैसा ये है। अब बात करते हैं परावर्तित किरण की, ठीक है, रिफ्लेक्टेड रे का। तो दर्पण से परावर्तन के बाद जो किरण लौटती है उस किरण को हम लोग कहते हैं Parawartit kiran, यानी कि रिफ्लेक्टेड रे, जैसा कि ये है। अब बात कर लें Aaptan kon को, ठीक है ना। Aaptan kon क्या है? तो दर्पण के या कह लें कि परावर्तक सतह के जिस बिंदु पर Aaptit kiran पड़ती है उस बिंदु को Aaptan kon कहते हैं। सॉरी, आपतन क्या कहते हैं? Aaptan kon नहीं, आपतन बिंदु कहते हैं, ये याद रखिएगा, आपतन बिंदु, ठीक है। Aaptan kon हम बाद में चर्चा करेंगे। आपतन बिंदु कैसे कहते हैं? तो परावर्तक सतह के जिस बिंदु पर Aaptit kiran पड़ती है उस बिंदु को हम लोग आपतन बिंदु कहते हैं, ठीक है। अब Abhilamb की बात कर लें, Abhilamb क्या है? तो आपतन बिंदु पर डाला गया लंब ही क्या कहलाता है? Abhilamb कहलाता है, जैसा कि ये है। अब देखिए Aaptan kon की बात करें तो Aaptit kiran Abhilamb के साथ जो कोण बना रही है ना, ये कोण Aaptan kon कहलाता है, ठीक है। क्या याद रखेंगे? Aaptit kiran Abhilamb के साथ जो कोण बनाती है इसी कोण को हम लोग क्या कहते हैं? Aaptan kon कहते हैं। और देखिए यहाँ पर भी एक एंगल बन रहा है रिफ्लेक्टेड रे और Abhilamb के बीच में, ठीक है ना, यानी नॉर्मल के बीच में। तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे? आपतन, सॉरी Parawrtan kon कहेंगे। क्या कहेंगे? Parawrtan kon, याद रहेगा। तो देखिए प्रकाश के परावर्तन से, से दो नियम निकल करके आते हैं। एक तो आता है कि ये जो Aaptit kiran है और ये Parawartit kiran है और आपतन बिंदु पर जो Abhilamb डाला गया है वह तीनों है एक ही तल में, ठीक है। और दूसरा क्या रूल निकल करके आता है कि आपतित Aaptan kon Parawrtan kon के इक्वल होता है, ठीक है, याद रखेंगे। क्या नियम याद रखेंगे? पहला नियम क्या है? Aaptit kiran, Parawartit kiran और आपतन बिंदु पर डाला गया लंब तीनों एक ही तल में होते हैं। और दूसरा क्या याद रखेंगे? दूसरा याद रखेंगे आपतित Aaptan kon Parawrtan kon के बराबर होता है। तो ये रहा आपका प्रकाश के परावर्तन से संबंधित कुछ पॉइंट्स, ठीक है। अब हम लोग आगे इमेजेस के बारे में पढ़ लेंगे। देखिए फिजिक्स में और केमिस्ट्री में और बायो में आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं होगा अगर आप इस चैनल से जुड़ते हैं तो, ठीक है, सारे पॉइंट्स, सारे डाउट्स हम क्लियर करेंगे। अगर वीडियो देखने के बाद यदि कोई डाउट्स आ रहा हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, देखिए इस बार प्रकाश के अपवर्तन से रिलेटेड बोर्ड के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था। ठीक है, तो इस बार ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आपका जो 2021 में एग्जामिनेशन होगा तो उसमें प्रकाश के परावर्तन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ठीक है, तो जितने भी पॉइंट्स मैंने बताए हैं सारे पॉइंट्स को आप लोग याद रखिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और वीडियो को दोस्तों में शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि सभी लोगों को पता चल पाए।